नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर उन लोगों के लिए जो ATM BTM अकाउंटेंट इनका फॉर्म डाले हैं। उनको काउंसलिंग में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है, ATM BTM का काउंसलिंग जो है आपका कब तक होगा, लेखपाल का काउंसलिंग आपका कब होगा, कौन-कौन से कागजात कब आपको तैयार कर लेना है और कौन सा लेवल में तैयार करना है, सारी जानकारी ए टू जेड आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, तब आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी और आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय कोई भी डॉक्यूमेंट्स जो है आपका नहीं बचेगा, पूरा का पूरा जो है आपका वेरीफाई हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसका आवेदन पत्र एवं प्रमाण पत्र जो है आपका अपलोड करने का, जो आप डाउनलोड करेंगे उसका 22 से 26 मई को होगा। ये आप सबसे पहले अपना डाउनलोड करके रख लेंगे। उसके बाद BTM का काउंसलिंग जो है आपका 29 और 30 मई को होने वाला है। BTM का काउंसलिंग 29 और 30 मई को और ATM का आपको 8 से 9 जून को, मतलब अभी आपको एक महीना लगभग आपका समय है इसमें। और अशुलिपिक या लेखपाल का 13 से 14 जून को आपका काउंसलिंग होने वाला है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसमें आपको जो है प्रतीक्षा सूची जो है सीट का दोगुना, मतलब कहीं पे अगर 10 सीट है तो वहाँ पे प्रतीक्षा सूची जो है आपका दोगुना आपका तैयार किया जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय कौन-कौन से प्रमाण पत्र आपको ले जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले अगर आप वहाँ पे उपस्थित नहीं होते हैं तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया जाएगा। व्यक्तिगत रूप से आपका उपस्थिति जो है वहाँ पे अनिवार्य होगा। उसके बाद आप आरक्षण का अगर लाभ लेते हैं तो उसमें आपको जाति प्रमाण पत्र और आवासीय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र का इसमें कोई ज़रूरी नहीं है। जाति प्रमाण पत्र और आवासीय प्रमाण पत्र आपका जो है अनुमंडल या जिला पदाधिकारी द्वारा निर्गत होना चाहिए। इसमें ध्यान रखिएगा कि कितने लोग जो है ब्लॉक लेवल का बना के लेके चले जाएंगे और ओ लेवल का, परंतु वो जो आपका इसमें नहीं चलेगा। इसमें आपका सबसे पहले अगर आप अप्लाई करते हैं तो 10 से 12 दिन में आपका मिल जाएगा और ओ लेवल का। उसके बाद आप अप्लाई करते हैं तो 10 से 12 दिन में आपका अनुमंडल लेवल का मिल जाएगा। तो अनुमंडल लेवल का इसमें आपका सफिशियंट है। कोई भी डॉक्यूमेंट्स अगर आप जाति या आवासीय बनाते हैं तो वो आपका अनुमंडल लेवल मिनिमम होना चाहिए, क्योंकि अनुमंडल के बाद अगर आप चाहते हैं तो जिला लेवल का बनाइए, अगर नहीं चाहते हैं तो आप नहीं भी बना सकते हैं। आपका अनुमंडल लेवल पर जो है आपका काम हो जाएगा। उसके बाद आपका मैट्रिक का और इंटर का और ग्रेजुएशन का तीनों का आपका मार्कशीट होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए। मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन तीनों का मार्कशीट और सर्टिफिकेट ये आपका बिल्कुल अनिवार्य है।
अगर आप पीजी किए हुए हैं तो पीजी का आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट उसमें आपका लगेगा, क्योंकि पीजी पे आपको पाँच नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा तो उसमें भी आपको पीजी का मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाना उसमें अनिवार्य होगा। उसके बाद आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, जिस जहाँ से भी आप एक्सपीरियंस उसमें डाले होंगे तो वो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इसमें लगेगा। उसके बाद सात से आठ फ़ोटो आप रख लेंगे, जो भी आपका काम पड़ेगा आठ फ़ोटो के नीचे जो है आपका काम हो जाएगा। उसके बाद हम डिटेल्स में बात कर लेंगे कि इसमें आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है आपका किस कंपनी से या कहाँ से आप किए रहेंगे तो वो वैलिड होगा, आपको सारा डिटेल्स हम बता देते हैं। आवेदन पत्र जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएँगे तो उस समय सबसे पहले आपका उपस्थिति अनिवार्य है, उसके बाद आपका आवेदन प्रमाण पत्र जो आप डाउनलोड करेंगे, उसके बाद आरक्षण का लाभ लेते हैं तो जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, आवासीय, उसके बाद आपको मैट्रिक इंटर ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट, उसके बाद अगर पीजी किए हैं तो पीजी का मार्कशीट और सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस और आठ फोटो कम से कम इसमें आपको ज़रूरी पड़ेगा। इसके बाद हम डिटेल्स में एक्सपीरियंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो एक्सपीरियंस के लिए आपको होना चाहिए क्या कि भारत या राज्य सरकार के सरकारी संस्थान या संगठन या वित्त पोषित संस्थान तथा आईसीआर का, जैसे कि कृषि विज्ञान केंद्र हो गया, आत्मा हो गया, कृषि उद्यान हो गया, मत्स्य हो गया, पशु विज्ञान हो गया, डेयरी, वानिकी, कृषि अभियंत्रण से संबंधित विश्वविद्यालय, महाविद्यालय आदि में अनुभव प्राप्त अभ्यर्थी को ही अधिभार अंक दी जाएगी। आपको जो दस अंक एक्सपीरियंस का मिलने वाला है, ये कोई भी सरकारी संस्थान से अगर आप जैसे कि संविदा पे जॉब कर रहे हैं तो उन्हीं को ये चीज़ लाभ दिया जाएगा। अन्यथा आप किसी भी प्राइवेट कंपनी में अगर जॉब कर रहे हैं तो उसका जो है एक्सपीरियंस का लाभ आपको नहीं देना, नहीं आपको मिलेगा। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आप तैयार कर लेंगे। इसका जो है अभी काउंसलिंग में समय है, ATM का जो है आठ से नौ जून को होने वाला है। आज जो है आपका तेरह मई है, तो आपको एक महीना लगभग समय है, तो आपको बनवाने में जो है पंद्रह दिन, बारह से पंद्रह दिन आपको औरो लेवल का और बारह से पंद्रह दिन आपको अनुमंडल लेवल का बनाने में लगेगा। तो ये सारा कागजात आप अपना तैयार करके ले लेंगे और इसका सारा का जो है आपका मूल कॉपी जो आपका ओरिजिनल है वो चीज़ लेके आपको जाना पड़ेगा और वहाँ कम से कम दो सेट जो है इसका फ़ोटो कॉपी आप ज़रूर करवा के ले जाएंगे आप काउंसलिंग में। Thank you.